नमस्कार, आप देख रहे हैं nbtv, मैं हूं रीना यादव। आइए देखते हैं दिन भर की प्रमुख खबरें।
बैतूल जिले में पहला कोरोना पॉजिटिव युवक मिला है, जो भैंसदेही का निवासी है। हमारे संवाददाता अमित पवार ने बताया कि कुछ दिन पहले नागपुर की एक जमात में शामिल हुआ था युवक, जिसके बाद उसकी जांच रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। कलेक्टर एसपी ने भैंसदेही पहुंच युवक के घर को सील कर दिया है। वहीं भैंसदेही क्षेत्र के लोगों को विशेष सतर्कता बरतने को कहा गया है। आपको बता दें कि स्वास्थ्य विभाग ने हेल्थ बुलेटिन के जरिए मामले की पुष्टि की है।
कोरोना वायरस जैसी महामारी है।
देखिए, अभी जो है अपने यहाँ से काफ़ी प्रयास किए जा रहे थे। लगभग 34 सैंपल जो हैं वो ले लिए गए हैं, भेजे गए। 4-5 पेशेंट की 5 की रिपोर्ट आ गई है, उसमें से एक पॉजिटिव है, बाकी नेगेटिव। बाकी रिपोर्ट जो है आने की है, शायद कल तक आ जाए या कुछ रात तक भी आ सकती है। और बाकी रिपोर्ट कल आई, क्योंकि काफ़ी लोड बढ़ गया है वहाँ का
सर अभी क्यों एक मामला भी आया भैंसदेही का, क्या किस तरह है?
लेबोरेटरी का। हाँ, एक मामला आया है, एक युवक है, उसका टेस्ट पॉजिटिव आया है और उसका वहाँ पे आइसोलेट करके वहाँ के हॉस्पिटल में उसको रख दिया गया है।
जी
तो अभी वो नॉन सिम्टोमेटिक है, कोई ऐसे लक्षण डेवलप नहीं हुआ। उससे पहले उसका टेस्ट हो गया, जांच कर ली और पता चल गया, तो उसका उपचार जो है वो शुरू कर दिया जाएगा और उसको अंडर ऑब्जर्वेशन रखेंगे। 3-4 दिन बाद फिर से सैंपल रिपीट करवाएंगे, है ना।
जी।
काफ़ी लोगों में सुधार भी हो रहा है। इंदौर में बहुत सारे लोग बीमार थे, उनके टेस्ट हुए, उनको भर्ती किया, रखा और वो आज बहुत डिस्चार्ज हो गए। भोपाल से भी लोग डिस्चार्ज हो गए, ठीक हो के निकल रहे हैं। तो ऐसी कोई घबराने वाली बात नहीं है। अगर पॉजिटिव आता भी है तो भी इलाज संभव है, भले उसका स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है, लेकिन बाकी ट्रीटमेंट दे के उनको जान बचाई जा सकती है और इलाज हो रहा है।
सतपुड़ा टाइगर रिजर्व क्षेत्र में बसे पिपरिया जनपद पंचायत के अंतर्गत आने वाले आदिवासी बाहुल्य ग्राम नांदिया में ग्रामीणों ने जागरूकता की मिसाल पेश करते हुए खुद को होम क्वारंटाइन कर लिया है। करीब 44 घरों के इस छोटे से गांव में ग्रामीणों ने गांव का प्रवेश द्वार भी बंद कर दिया है। गांव में लोग लॉकडाउन का पालन करते हुए अपने अपने घरों में ही रह रहे हैं। नांदिया ग्राम पंचायत सचिव विनोद ठाकुर ने बताया कि आदिवासी ग्रामीण बाहरी व्यक्ति को गांव में बिना किसी सुरक्षा व जानकारी के प्रवेश करने से साफ मना कर रहे हैं। स्वयं उन्हें भी गांव वालों ने सोशल डिस्टेंस का पालन करने और गांव में प्रवेश करने से पहले सैनिटाइजर का उपयोग कर किसी चीज को हाथ लगाने के निर्देश दिए हैं। ग्राम पंचायत सचिव ने बताया कि गांव में ग्रामीणों द्वारा मास्क की मांग की गई थी, जिसके बाद पंचायत द्वारा ग्रामीणों को मास्क भी उपलब्ध कराए गए हैं।
सिवनी मालवा की ग्राम पंचायत चौकी माफी के ग्राम टीटी नगर में ग्रामीणों ने कोरोना वायरस गांव में न फैले इसको लेकर गांव के प्रवेश द्वार को बंद कर दिया है। वहीं सभी से निवेदन किया जा रहा है कि गांव में जरूरी हो तब भी सूचना देकर ही आए। ग्रामीणों ने बताया कि बिना सैनिटाइज किए हम किसी को भी गांव में प्रवेश नहीं करने दे रहे हैं। ग्राम पंचायत सचिव महेंद्र सिंह सेजकर ने बताया कि इसकी पहल सभी ने मिलकर की है। इस अवसर पर प्रमुख रूप से ग्राम कोटवार शंकरलाल, रमेश धनबारे, नंदराम उइके, सुक्कन धुर्वे, जीवन परते सहित अन्य ग्रामीण उपस्थित थे। पिपरिया में रविवार रात एक तेज रफ्तार i10 car अनियंत्रित होकर पलट गई। दुर्घटना के समय कार में 6 लोग सवार थे, जिनमें 2 साल की मासूम समेत 2 की मौत हो गई। वहीं 2 महिलाएं बुरी तरह घायल हो गई, जिन्हें जिला अस्पताल रेफर किया गया है। हमारे संवाददाता लोकेश मालवी ने बताया कि प्राप्त जानकारी के अनुसार बनखेड़ी के ग्राम बाचापानी निवासी धर्मदास अहिरवार अपनी 2 साल की बीमार बच्ची को होशंगाबाद उपचार के लिए लेकर जा रहे थे। कार में पति पत्नी, 2 बच्चे और उनके दादा दादी समेत 6 लोग सवार थे। जानकारी के मुताबिक हादसा तेज रफ्तार कार के अनियंत्रित होने के कारण हुआ। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार बताया जा रहा है कि पिपरिया से गुजरते समय पुलिस व प्रशासनिक अधिकारियों ने भी कार चालक को रुकने का इशारा किया था। बावजूद चालक और तेज रफ्तार से कार भगाते हुए निकल गया, जिसके बाद कुछ ही दूरी पर कार नाले में अनियंत्रित होकर पलट गई। इधर घायलों के परिजनों के मुताबिक बच्ची की तबीयत ज्यादा खराब होने के चलते आनन फानन में उसे होशंगाबाद इलाज के लिए ले जाया जा रहा था। बताया जा रहा है कि दुर्घटना में जिस बच्ची की मौत हुई है वही बीमार थी, जबकि एक दुधमुही बच्ची को भी चोटें आई हैं। गंभीर घायलों में कार चालक धर्मदास की पत्नी और मां की हालत भी गंभीर बताई जा रही है, जिन्हें जिला अस्पताल के लिए रेफर किया गया है। सूत्रों के अनुसार बाचाबानी निवासी Dharmdas Ahirwar private financial bank में कार्यरत हैं। घायलों को पुलिस की सहायता से तत्काल पिपरिया अस्पताल लाया गया था, जहां एक बार फिर ड्यूटी पर तैनात डॉक्टर ड्यूटी से नदारद दिखे, जिन्हें फोन करके एक्सीडेंट की सूचना दी गई थी। नर्मदापुरम संभाग के तीनों जिले हरदा, होशंगाबाद और बैतूल जिले में अभी तक कोई भी कोरोना पॉजिटिव नहीं पाया गया था, जिसके बाद आज बैतूल जिले के भैंसदेही में एक युवक कोरोना पॉजिटिव पाया गया है, जिसके बाद से पुलिस प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग अलर्ट हो गया है, जिसके चलते अब होशंगाबाद जिले की सिवनी मालवा तहसील में भी किराना बाजार पर पूर्णतः रोक लगा दी गई है। अब केवल अनुमति प्राप्त दुकानदार ही होम डिलीवरी कर पाएंगे। वहीं कृषि से संबंधित दुकानें भी समय अनुसार ही खुली रहेंगी। सुनिए क्या निर्देश हैं तहसील वासियों के लिए एसडीएम रविशंकर राय की जुबानी।
सर, एक किराना दुकान खुलने के समय में कोई परिवर्तन किया गया, क्या हुआ?
हाँ, परिवर्तन किया गया है। जैसा आप सब जान रहे हैं कि नहर खोलने के बाद से किसानों का कृषि उपकरण और खाद बीज के लिए उनका भी आवागमन बढ़ा है उस पीरियड में। और हमारे किराने के जो व्यापारी संघ है वो ऑन डोर भी सप्लाई कर रहे हैं और उनके यहाँ उस तरह की भीड़ भी नहीं है। तो ये बंद होने से हमारे हितग्राहियों को परेशानी नहीं होगी। तो किराना व्यापार ने उनके साथ जो बात हुई है उन्होंने ऐसा दिया है आश्वासन कि हम किसी भी उपभोक्ता को ऑन डोर मांग आती है तो सप्लाई करेंगे, किसी प्रकार की असुविधा नहीं होगी और उनको भी बाज़ार में अनावश्यक नहीं आना पड़ेगा। तो कल से हम लोग पूरा किराना दुकान 14 तक लॉकडाउन में बंद कर रहे हैं। ऑन डोर सप्लाई उनकी जारी रहेगी। तो आप लोगों से आग्रह यही होगा कि जितने भी हमारे व्यापारी हैं ऑन डोर कर रहे हैं, उनके नंबर को आप पेपर में दें, प्रिंट मीडिया में दें, और लोगों से आप लोग भी आग्रह करें कि ऑन डोर के लिए ही लोग प्रेरित हों। बाज़ार में अनावश्यक आने से सोशल डिस्टेंसिंग नहीं हो पा रही है। और आज कुछ ATM में भी भीड़ देखने को मिली है, तो वहाँ भी हमने प्राइवेट टीचर जो है, प्राइवेट स्कूल के टीचर, वो भी सहयोग देने को तैयार हैं। तो हम हर ATM, हर बैंक में और जो खाद की दुकान है वहाँ प्राइवेट टीचर भी लगा रहे हैं, वो सहयोग देने के लिए तैयार हैं। हमारे राजस्व और पंचायत के भी अमला लगा हुआ है। तो कल से हमारी पूरी फोकस इसी पर रहेगा कि हम सोशल डिस्टेंसिंग जहाँ भीड़ हो रही वो ना हो, उसका पूरा मेंटेन पालन हो और पूरी तरह से गाड़ियों को जैसा प्रतिबंधित है उसको प्रतिबंध का पालन करा करके लॉकडाउन को सफल जैसा बनता रहे आगे भी बनाया जाए।
सिवनी मालवा नगर पालिका एवं प्रशासन के द्वारा राशन वितरण में अनियमितताएं किए जाने के चलते अब शहर में महिला पुरुषों में आक्रोश पनपने लगा है, जिसका नजारा सोमवार के दिन स्थानीय थाने और तहसील कार्यालय में भी नजर आया। यहां कई वार्डों की महिलाएं अपनी शिकायत लेकर बिना मास्क के और सोशल डिस्टेंस बनाए पहले तो थाने पहुंच गई, जहां से भगा दिए जाने के बाद तहसील कार्यालय पहुंच गई, जहां सभी महिलाओं ने तहसीलदार दिनेश साबले से राशन दिलाए जाने की मांग की, जहां तहसीलदार ने सभी को आश्वासन दिया कि जांच कर वास्तविक लोगों को राशन दिलाया जाएगा। वहीं महिलाओं ने आरोप भी लगाया कि पार्षदों के परिवारों को भी राशन वितरण किया जा रहा है, जिनका नाम सूची में है। ऐसे कर्मचारियों पर भी कार्रवाई होनी चाहिए जिन्होंने अपात्र लोगों के नाम जोड़े हैं।
आंगनबाड़ी से खाना मिला था?
खाना नहीं मिला सर, पाकिट मिली थी, पाकिट हलवा।
हाँ।
वो दिए थे 4-4 5-5 पाकिट एक एक बच्चे को। वो मेरा नाती लाया, वो देखो वो खड़ा, वो मेरा नाती लाया।
तो क्या हुआ, आपने खाया तो?
तो उसमें खाए सर, उसको पका पका के खाए निकल, उसमें भी दस्त लग गया। क्या करे सर, जब मैंने भगते गई तो गोली लाई दुकान वाले से, मैंने बोली बेटा दस्त लग गया, क्या करे, पेट दर्द हो रही है, क्या करे सर, खाने के लिए नहीं है बाबूजी। मैं बोली गोली दे दो, पैसे भी नहीं है। तो एक से मैंने 10 रुपया मांग के ले गई थी, तो वो 10 रुपया भी नहीं लिया। ले दादी माँ ये 10 रुपया ले डला और एक गोली ले जा बोले।